टेलीकॉम कंपनियों को एक अक्टूबर से झटका लगने जा रहा है। टेलीकॉम कंपनियों की मनमानी अब और नहीं चलेगी। क्यों कह रहे हैं हम ऐसा, चलिए आपको बताते हैं। एक अक्टूबर से टेलीकॉम कंपनियों के लिए नए नियम लागू किए जा रहे हैं। ये नियम आम यूजर्स को कई मामलों में बड़ी राहत देंगे, लेकिन टेलीकॉम कंपनियों की नींद उड़ जाएगी। Telecom regulatory authority of India यानी TRAI की ओर से ये नए नियम लागू किए जा रहे हैं। स्कैमर्स के लिए भी अब मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। ये नए नियम जब लागू हो जाएंगे तो स्कैमर्स की भी नींद उड़ सकती है। अगर आप Jio, Airtel, वोडाफोन आइडिया या बीएसएनएल किसी भी कंपनी का सिम यूज कर रहे हैं तो ये खबर आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। TRAI की तरफ से समय-समय पर नियमों में बदलाव किया जाता है। अब TRAI ने एक और नियम को बदला है। इस नियम के आने के बाद अब यूजर्स के लिए ये जानना आसान हो जाएगा कि उसके एरिया में कौन सा नेटवर्क अवेलेबल है। TRAI ने Jio, Airtel और वोडाफोन और साथ ही साथ बीएसएनएल को इस नए नियम को लागू करने के लिए कहा है। देखिए, ये बात तो आप जानते हैं कि Jio, Airtel, Vi और बीएसएनएल जैसी टेलीकॉम कंपनियां अलग-अलग नेटवर्क प्रोवाइड करती हैं, जैसे 2G, 3G, 4G और कई जगहों पर तो 5G network भी ये कंपनियां प्रोवाइड कराती है। हालांकि आपकी लोकेशन बदलने के साथ-साथ नेटवर्क भी बदल जाता है। इसका मतलब यह है कि टेलीकॉम कंपनियां जगह बदलते ही नेटवर्क भी चेंज कर सकती हैं। ऐसे में आप चेक कर सकते हैं ये नया नियम आने के बाद कि आपके फोन में कौन सा नेटवर्क कनेक्टेड है। TRAI के मुताबिक सिम कार्ड यूजर्स टेलीकॉम कंपनियों की वेबसाइट पर जाकर अपने एरिया में नेटवर्क की उपलब्धता चेक कर सकते हैं, नेटवर्क की अवेलेबिलिटी चेक कर सकते हैं। उदाहरण के लिए आप एक Jio यूजर हैं तो Jio की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं और वहां अपनी लोकेशन एंटर करें, जिसके बाद आपको ये जानकारी मिल सकेगी कि आपके क्षेत्र में 5G network Jio provide करा रहा है या नहीं। ऐसे ही आप दूसरे नेटवर्क्स पर भी जाएंगे और उनके ऑफिशियल साइट पर जाकर के अब आप ये चेक कर सकते हैं कि आपके क्षेत्र में कौन सा नेटवर्क कौन सी सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। इसका सबसे बड़ा फायदा उन यूजर्स को होगा जो अपना नंबर किसी दूसरी टेलीकॉम कंपनी में पोर्ट कराना चाहते हैं। ऐसे यूजर्स जो नया सिम लेना चाहते हैं उनको भी इस बात से बड़ा फायदा मिलेगा। अब स्पैम मैसेजेस और फ्रॉड कॉल्स पर भी शिकंजा कस जाएगा। TRAI ने स्पैम मैसेजेस, कॉल्स और लिंक पर काबू पाने के लिए टेलीकॉम कंपनियों को नए आदेश दे दिए हैं। नए सिस्टम के पूरी तरह से लागू होने पर स्पैमर्स पर अब कंट्रोल किया जा सकेगा। टेलीकॉम कंपनियों को आदेश दिया गया है कि वो स्पैम कॉल्स और मैसेजेस को पहले ही स्पैम लिस्ट में डाल दें, जिससे यूजर्स ठगी के शिकार ना हो सके। ये सब कुछ नए रूल में TRAI ने टेलीकॉम कंपनियों को बता दिया है। यहां तक कि प्रमोशनल मैसेजेस जो होते हैं उनको रोकने के लिए भी TRAI ने निर्देश जारी किए।
असल में देश में पिछले कुछ वक्त में स्पैम मैसेजेस और फ्रॉड कॉल्स की समस्या काफी बढ़ चुकी है। काफी यूजर्स इससे परेशान हैं, ऑनलाइन ठगी के मामले भी बढ़ रहे हैं। इन्हीं सबको ध्यान में रखते हुए, देखते हुए TRAI ने अब नए रूल लागू किए, तो ये एक सख्त कदम भी इन रूल्स में उठा लिया गया है। तो अब बात ये कि TRAI ने नए नियम तो लागू कर दिए, पर वो लागू होंगे कब से? तो TRAI के ये नए नियम अक्टूबर से लागू हो जाएंगे। इन नियमों का यूजर्स को कितना फायदा मिलेगा ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन आपकी क्या राय है? क्या आप स्पैम मैसेज और फ्रॉड कॉल्स की समस्या से परेशान हैं और आपको लगता है कि TRAI के इस स्टेप के बाद ये समस्या कम हो सकती है? कमेंट करके आप अपनी राय जरूर बताइएगा हमें इस रिपोर्ट पर। और अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और।